नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप सही होंगे। Learning time with Harish में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कक्षा दस की हिंदी की worksheet नंबर 54। आज की worksheet मिलाकर आपकी चौवन worksheet हो चुकी है टोटल बेटा। आज की जो तिथि है ग्यारह नवंबर 2020। तो हर worksheet का कोई उप विषय जरूर होता है, तो इस worksheet का उप विषय है rachna के आधार पर वाक्य भेद। ये worksheet का काम पहले भी आपको करवाया जा चुका है, तो ये आपके एक प्रकार से पुनरावर्ती कार्य है, क्योंकि worksheet मैं आपको करवा चुका हूँ पहले। आइए देखते हैं इस worksheet के अंदर क्या है। जैसा बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं ए कि ऐसा सार्थक शब्द समूह जो व्यवस्थित हो, पूरा आशय अर्थ प्रकट करता हो, वाक्य कहलाता है। अब बच्चों worksheet का उपविषय था rachna के आधार पर वाक्य भेद। तो उससे पहले हम वाक्य जान लेते हैं, वाक्य क्या होता है। तो ऐसा सार्थक शब्द समूह, सार्थक शब्दों का समूह, शब्दों का समूह जो पूरा अर्थ प्रकट करे वाक्य कहलाता है। ठीक है, पूरा अर्थ प्रकट करे। जाइए देखते हैं, जैसे कि मातृभूमि की रक्षा के लिए वीर जवानों ने अपने प्राणों का बलिदान दिया। अब ये पूरा का पूरा जो शब्द समूह है अर्थ प्रकट कर रहा है, तो ये वाक्य कहलाएगा। अगर सपोज करो मैं यहाँ पे एक चीज़ लिखता हूँ, सफ़ेद जूते, ठीक है बेटा, ये शब्द तो हो गया लेकिन पूरा अर्थ प्रकट नहीं कर रहा है, तो ये वाक्य नहीं कहलाया जाएगा। ये बात आप ध्यान में रखना, ठीक है बेटा। अब नौवीं क्लास में हमने अर्थ के आधार पर वाक्य भेद पढ़े थे जो आठ होते थे। दसवीं क्लास में हम पढ़ेंगे rachna के आधार पर वाक्य भेद जो तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तीन के। पहला सरल वाक्य, दूसरा संयुक्त वाक्य, तीसरा मिश्र वाक्य। ठीक है बेटा, और एग्जाम में ये चार मार्क्स का आएगा, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप इस worksheet को ध्यान से देखोगे तो आपके चार मार्क्स आसानी से आ सकते हैं। आइए देखते हैं सरल वाक्य क्या होता है। जिन वाक्यों में मुख्य क्रिया, एक मुख्य क्रिया हो, उन्हें सरल वाक्य या साधारण वाक्य कहते हैं। यानी एक मुख्य क्रिया होगी। अब क्रिया क्या होती है ये आपको जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पहले तो क्रिया को इंग्लिश में कहते हैं वर्ब। किसी भी कार्य का करना या होना क्रिया कहलाता है। ठीक है बेटा, तो ये होता है क्रिया। और क्रिया के साथ क्या होता है, से जुड़ा होता है कर्ता। कर्ता होता है यहाँ पे सब्जेक्ट। कर्ता क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट।
और बाकी चीज़ जो बच जाती है वो कहलाई जाती है ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो ये आपको सेंटेंस जो बनाना सिखाया जाता है इंग्लिश में या हिंदी में, उसी आधार पे होते हैं। कैसे होते हैं, पहले सब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा, वर्ब आएगी, ये इसी तरह से आपको बनाना सिखाया जाता है। तो जिस वाक्य में मुख्य क्रिया एक हो उसे सरल वाक्य कहते हैं। मुख्य क्रिया जैसे उदाहरण, आज सुहानी धूप खिली है। अब खिली हुई है ये क्रिया है, तीनों क्रिया बेटा, खिली भी क्रिया है, हुई भी और है भी। ये है, ये मुख्य क्रिया है, वो सॉरी खिली हुई है जो मुख्य क्रिया है, बाकी हेल्पिंग वर्ब्स है। हेल्पिंग वर्ब्स आपने इंग्लिश में भी पढ़ा होगा, इज़ एम आर, ये सारी हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं। तो ये खिली हुई है मुख्य क्रिया है। ठीक है, तो सरल वाक्य में एक मुख्य क्रिया होगी। बच्चे बारिश में नहा रहे, ये भी मुख्य क्रिया होगी, मतलब क्रिया होगी लेकिन नहाना मुख्य क्रिया हो गई। बच्चा हंसा, ये क्रिया है, हंसा एक मुख्य क्रिया हो गई यहाँ पर। लेकिन एक बात ध्यान रखना, जरूरी नहीं है बच्चा हंसा तो एक ही कर्ता हो सकता है, सरल वाक्य में दो कर्ता भी हो सकते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। जैसे कि जैसे कि राम श्याम कल दिल्ली जाएंगे। अब राम और श्याम दो कर्ता हो गए, लेकिन कल दिल्ली जाएंगे, जाना तो एक क्रिया हो गई ना, तो सरल वाक्य में एक क्रिया होगी लेकिन कर्ता बहुत हो, सक, हो सकते हैं। ठीक है बेटा, आइए आगे देखते हैं। दूसरा है संयुक्त वाक्य, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, इसे ध्यान रखना, आगे वाले जो दोनों वाक्य है बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। जि, जिन जहाँ दो या दो से अधिक उपवाक्य, अब उपवाक्य क्या होता है बेटा, वाक्य का जो एक अंश होता है उसको उपवाक्य कहा जाता है। ठीक है, अभी बताता हूँ मैं आपको। उपवाक्य किसी समुच्चय बोधक योजक, योजक को इंग्लिश में कहते हैं कनेक्टर्स। अगर आपको कनेक्टर्स याद होंगे, एंड, और, इज, सो, ये सारे कनेक्टर्स होते हैं। तो ऐसे ही हिंदी में इनको कहते हैं योजक चिन्ह। ठीक है, योजक कहते हैं, सॉरी चिन्ह नहीं कहते। अब योजक अव्यय जैसे कि किस किस से जुड़े होंगे जो वाक्य, और से, तथा से, एव से, इसलिए, परंतु, किंतु, या, अथवा, नहीं तो, अन्यथा, वरना, ये सारे योजक है। ठीक है, योजक अव्यय है। इनसे जब भी कोई शब्द जुड़ा पाएगा तो आप उसको आंख बंद करके कह सकते हो कि ये संयुक्त वाक्य है। अब एक उदाहरण देखते हैं फिर तो आपको समझ में आएगा। हम रेलवे स्टेशन पर पहुंचे किंतु टिकट नहीं मिली। अब किंतु ने यहाँ ये योजक चिन्ह है, योजक है, शब्द है, तो ये संयुक्त वाक्य हो गया क्योंकि किंतु इसके अंदर आ रहा है। अब इसमें देखो उपवाक्य मैंने आपको बताया क्या है। अब इसमें दो उपवाक्य, दो वा, उपवाक्य हो गए। हम रेलवे स्टेशन पहुंचे यानी दो वाक्य हो गए। हम रेलवे स्टेशन पहुंचे, टिकट नहीं मिली, तो दोनों वाक्यों को जो चीज़ जोड़ रही है वो है किंतु, यानी ये योजक चिन्ह, योजक शब्द है ये। ठीक है, तो इसको कहेंगे हम संयुक्त वाक्य, यानी दो जो उपवाक्य को कोई भी योजक शब्द जोड़ता है तो वह संयुक्त वाक्य कहलाता है। आइए अगला वाक्य देखते हैं कि तुम पढ़ लो, ये एक वाक्य हो गया, टीवी देख लो। अब इसमें एक योजक शब्द जोड़ दिया या, तुम पढ़ लो या टीवी देख लो। हम अधिकतर बोलते हैं ना घर में, मम्मी पापा हमारे लिए बोलते हैं, बारिश हो गई मैं खेल में जीत जाता, बारिश हो गई, ठीक है, ये भी एक वाक्य हो गया। और मैं खेल में जीता, ये भी वाक्य, दोनों को जोड़ के सिर्फ वर्ण, बारिश हो गई वरना मैं खेल में जीत जाता। तो ठीक है बेटा, तो ये दो, जब दो वाक्य या उपवाक्यों को जोड़ा जाए, ठीक है, दो उपवाक्यों को जब जोड़ा जाए और जो अव्यय शब्द आए जैसे और, तथा, एव, इसलिए, परंतु, किंतु, या, अथवा, ना तो वरना, ये आपको याद करना पड़ेगा बेटा। तो ऐसे वाक्य संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। ठीक है बेटा, ये था संयुक्त वाक्य। आइए अब जानने की कोशिश करते हैं मिश्र वाक्य क्या होता है। जिन वाक्यों की रचना एक से अधिक ऐसे उपवाक्य से हुई है जिनमें एक वाक्य प्रधान हो दूसरा गौण हो। गौण का मतलब मुख्य ना हो, मतलब प्रधान हो, और दूसरा गौण को आप कह सकते हो आश्रित, आश्रित जो उस पर डिपेंड हो, उन्हें मिश्र वाक्य कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं बेटा? मिश्र वाक्य। अब जैसे उसमें योजक शब्द थे तो इसमें भी योजक शब्द होते हैं, ये आप ध्यान से देख लो बेटा। जो भी वाक्य जिसमें लिखा जाए की, एक मिनट, की लिखा जाए, ठीक है, या फिर आ जाए मान लो जो, जो शुरू हो, जहाँ लिखा आ जाए, तब आ जाए, तो आ जाए, ठीक है, तो ऐसे जो शब्द आ जाए या ठीक है वो तो ऐसे शब्द आ जाए तो आप समझ सकते हो वो मिश्र वाक्य है। मिश्र वाक्य में जो दोनों वाक्य होते हैं लेकिन एक प्रधान होता है और दूसरा आश्रित। जैसे कि यही वह व्यक्ति है जिसने कल बच्चे को बचाया था। अब यही वह व्यक्ति है, ये उपवाक्य प्रधान उपवाक्य। अब हमें क्या पता कौन सा वाक्य कौन सा व्यक्ति है, लेकिन उसकी विशेषता के बता रहे हैं जिसने कल बच्चे को बचाया था, तो ये आश्रित हो गया। यानी ये वाला वाक्य, ये जो वाक्य है जिसने कल बच्चे को बताया था, ये यही व्यक्ति पर आश्रित है, ठीक है, तो ये मिश्र वाक्य हो गया। अगला देखते हैं, जो परिश्रम करते हैं वे अवश्य सफल होते हैं। अब कौन, कौन अवश्य सफल होते हैं, ये तो होगा तुम्हारा प्रधान वाक्य। कौन होते हैं? जो परिश्रम करते हैं। और यहाँ पे लिखा बेटा जो से शब्द जुड़ा हुआ है, ध्यान रखना, यहाँ पे जुड़ा हुआ जो से और यहाँ पे जुड़ा जिसने से, जो, जिसने, तब, तो, ठीक है, ऐसे जब समुच्चयबोधक अव्यय आ जाए तो वो वाक्य मिश्र वाक्य कहलाते हैं। तो ये आपके वाक्यों के जो भेद थे तीन रचना के आधार पर, उसका थोड़ा सा संक्षिप्त वर्णन मैंने आपको बता दिए। आइए इस अभ्यास को जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है बेटा। वह खेलते खेलते सो गया, सो गया एक क्रिया है, ठीक है बेटा, वह सब्जेक्ट एक है, तो कौन सा वाक्य हो गया ये? सरल वाक्य। दूसरा देखते हैं, जो व्यक्ति स्वावलंबी होते हैं ईश्वर भी उनकी मदद करते हैं। अभी बताया मैंने, यहाँ पे जो आ गया, जो आते ही कौन सा हो जाएगा?
मिश्र वाक्य हो जाएगा ये, ठीक है बेटा। अब देखो अगला देखते हैं, बस स्टॉप पर पहुंचने से पहले बस जा चुकी थी, बस जा चुकी थी एक मुझसे एक क्रिया है, ठीक है, और मतलब और कुछ भी कुछ में योजक चिन्ह भी नहीं है कुछ भी, ठीक है, तो ये भी सरल वाक्य हो गया। अगला देखते हैं, सूर्यास्त हुआ और सभी पक्षी अपने अपने स्थानों पर लौट आए। अब देखो दो दो चीज़ें यहाँ पे, उपवाक्य सूर्यास्त हुआ और सभी पक्षी दो उपवाक्य जोड़ किससे रखा है, और से, तो क्या हो गया हमारा संयुक्त वाक्य हो गया ये। आगे देखते हैं, गांधी जी महान थे क्योंकि वे सदा सत्य बोलते थे। अब अब क्यों, अब मिश्र वाक्य में रीजन भी आता है बेटा, मिश्र वाक्य में क्योंकि शब्द भी आएगा। गांधी जी महान थे, हमें क्या पता क्यों महान थे, क्योंकि वो सदा सत्य बोलते थे, तो इसके आएगा मिश्र वाक्य। तो इसी तरीके से बेटा आपको ये बाकी जो एक दो तीन चार ये कुछ शब्द ये जो वाक्य दिए गए हैं आपको स्वयं पहचानने हैं, ठीक है, ताकि आप भी सीख सको, ठीक है। और एक महत्वपूर्ण सूचना कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली पूरी तरह से अनलॉक हो चुकी है, लेकिन आज बुधवार के दिन भी दिल्ली में आज के अखबार उठाओगे तो कल दिल्ली में अठा अठहत्तर सौ के आसपास कोरोना केस पाए गए थे। तो कोरोना की कोई बेटा वैक्सीन तो अभी फ़िलहाल नहीं है, no vaccine, there is no vaccine of corona, only vaccine is use mask. जब भी बाहर कहीं जाओ तो मास्क का प्रयोग करके जाओ, ठीक है, और बाहर से कभी भी आओ तो अपने हाथों को बीस सेकंड तक साबुन से अच्छी तरह धो, ठीक है बेटा। आशा करता हूँ ये worksheet आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। अगर worksheet आपको समझ में आ गई होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी कीजिए। और किसी बच्चे को अगर किसी चीज़ में कोई समस्या है तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।